बच्चों, हिंदी की बुक का page number 39 निकालो, page 39। हम करेंगे हम एक्सरसाइज नंबर टू। सही उत्तर के आगे सही लगाओ। आपको नीचे कुछ वाक्य, कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं, उसके दो ऑप्शन हैं। आपको जो ऑप्शन सही हो उस पर सही का साइन लगाना है। तो फर्स्ट देखो, शालू ने क्या खरीदा? शालू ने क्या खरीदा? क्या खरीदा था शालू ने? तो फर्स्ट ऑप्शन है अमरूद। अमरूद खरीदे थे शालू ने। और सेकंड ऑप्शन है जूता। तो क्या खरीदा था शालू ने? जूता। तो हम जो जूता वाला बॉक्स है उसके आगे लगाएँगे सही का साइन। ये लगा दिया मैम ने। नेक्स्ट देखो, ख, जूता कैसा था? कैसा था जूता? तो देखो नीचे दो ऑप्शन है, मजबूत, मजबूत और सेकंड ऑप्शन is कड़ा। कड़ा था क्या वो? नहीं, मजबूत था। तो हम मजबूत वाले ऑप्शन में राइट साइन लगाएंगे। नेक्स्ट, सड़क पर क्या भरा था? क्या भरा था सड़क पे? तो फर्स्ट ऑप्शन is कीचड़ और सेकंड ऑप्शन is पानी। तो क्या भरा था सड़क पर? कीचड़ भरा था या पानी भरा था? यस, पानी भरा था। तो हमें पानी वाले बॉक्स में राइट साइन लगाना है। नेक्स्ट देखो, लड़के का क्या क्या गिर गया? लड़के का क्या क्या गिर गया? जब जूता लड़के की पिटाई कर रहा था तो क्या क्या गिरा था लड़के का? अमरूद और आम। आम थे क्या उसके पास? नहीं। And the second option is रुमाल और अमरूद। रुमाल और अमरूद गिर गए थे ना लड़के के, तो हम रुमाल और अमरूद वाले बॉक्स में राइट साइन लगाएंगे। ये हो गई हमारी एक्सरसाइज नंबर टू। अब हम करेंगे एक्सरसाइज थ्री। वेरी सिंपल, पढ़ो और लिखो। आपको नीचे कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, ज्वाइन द डॉट्स दिए हुए हैं। आपको पहले उनको पढ़ना है फिर लिखना है। कैसे देख लो, एक मैम बता रही है। ये है स, स में छोटे उ की मात्रा, सु, रा और ही, तो ये बन गया सुराही। अब सारे बच्चे जितने भी ये ज्वाइन द डॉट्स हैं, ये सारे पेजेस सुंदर सुंदर राइटिंग में लिखेंगे और इनको पढ़ेंगे। नेक्स्ट एक्सरसाइज करें नंबर थ्री। उ या ऊ की मात्रा लगाकर चित्रों के नाम पूरे करो। आपको नीचे कुछ पिक्चर्स दी हुई हैं, उसमें छोटा ऊ और बड़ी ऊ की मात्रा मिसिंग है, तो आपको वो मात्रा लगानी है।
देखो फ़र्स्ट पिक्चर क्या है ये? ये है कबूतर। क्या है ये? कबूतर। तो देखो, क, ब, तर। कबूतर तो लिखा हुआ है, लेकिन हमें क्या बनाना है इसको? कबूतर। तो देखो, कौन से अक्षर में ऊ का साउंड आ रहा है? बोलो इसको। क, बू, यानी कि बा में ऊ का साउंड आ रहा है। और कौन सा वाला साउंड आ रहा है? बिग और शॉर्ट। बिग। क, बू। तो बड़ा ऊ की साउंड आ रही है ना तो हम बा में लगाएँगे बड़े ऊ की मात्रा। सबको पता है ना बड़े ऊ की मात्रा कैसे लगाते हैं? गोल घुमा के नीचे की तरफ़। तो ये बन गया कबूतर। नेक्स्ट देखो, ये है खजूर। क्या है ये? खजूर। तो यहाँ लिखा हुआ है खजर। खजर लिखा हुआ है। अब हमें ऊ की मात्रा लगानी है, किसमें लगाएँ? खा में लगा दें तो ये क्या बन जाएगा? खूजर। खूजर बन जाएगा, ये तो रॉन्ग है। नेक्स्ट ज में लगा के देखते हैं। खजूर। हाँ तो ज में लगेगी बड़े ऊ की मात्रा, क्योंकि बड़ा साउंड आ रहा है तो ये बन जाएगा खजूर। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है गुलाब। तो ये तो सब जानते हैं। और ग में छोटे ऊ की मात्रा लगा के ये बन जाएगा गुलाब। छोटे की मात्रा ऐसी लगाते हैं ना ऊपर की तरफ़? यस। ये क्या है? ये है कुटिया। कुटिया, क्योंकि ये कुटिया का पिक्चर है तो हमें क में ऊ का साउंड आ रहा है, छोटे ऊ का, इसलिए हम इसको बना देंगे कुटिया। आपको ये कैसे पता चलेगा कि इसमें छोटा ऊ लगाना है या बड़ा ऊ लगाना है? मैम ने आपको छोटा ऊ और बड़ा ऊ दोनों में अंतर बताया था ना? छोटे ऊ में छोटा साउंड आता है और बड़े ऊ में बड़ा साउंड, इसलिए आपको हर शब्द को बोल के देखना पड़ेगा, फिर उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि हमें कौन से ऊ की मात्रा लगानी है। जैसे ये देखो, ये क्या है? ये है जूता। जूता। तो देखो जू यानी कि बड़े ऊ का साउंड आ रहा है ऊ, तो इसमें हम लगा देंगे बड़े ऊ की मात्रा, तो ये बन जाएगा जूता। जूता। नेक्स्ट देखो, ये क्या है? हाँ, ये है भालू, और यहाँ लिखा हुआ है भाल। भाल। तो हमें कौन सी मात्रा लगानी है? भालू। बोल के देखा ना हमने, तो ला में आ रही है बड़े ऊ का साउंड, तो इसको बना देंगे हम भालू। ल में लगा दिया ऊ की मात्रा, बन गया भालू। तो ये एक्सरसाइज आपकी कंप्लीट हुई।